टीम इंडिया को लगा एक और बड़ा झटका। आपको बता दें, जहां टीम इंडिया को इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले में करारी हार का सामना करना पड़ा। जिस तरीके से टीम इंडिया आगे जा रही थी, मुकाबला उनके पक्ष में था, हर एक बल्लेबाज पहले इनिंग में बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहा था, गेंदबाज विकेट चटका रहे थे, लेकिन पूरा मुकाबला ही चौथे दिन पलट गया, जहां पर गेंदबाजी में हार्टली ने मतलब शानदार गेंदबाजी की, तो वहीं इंग्लैंड के दिग्गज बल्लेबाज ओली पॉप ने इतिहास रच दिया। एक सौ छियानवे रन की शानदार पारी खेली और भारत को मुश्किल मुश्किलों में डाल दिया। जिस तरीके से बल्लेबाजी गेंदबाजी हुई, सिर्फ दो खिलाड़ियों का मेरे हिसाब से ये पूरा योगदान है इंडिया की टीम को मैच हारने पे मजबूर करना। लेकिन यहीं तक इंडिया की जो परेशानियां वो समाप्त नहीं होती। इंडिया को एक और बड़ा झटका लग गया। इंडिया का एक दिग्गज खिलाड़ी जो कि पूरे मुकाबले में फॉर्म में था, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, वो शायद अब दूसरे मुकाबले में यानी कि दूसरे टेस्ट में जो वाइजैक में होने वाला है उसमें ना खेलें।
बिल्कुल, और वो खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि Ravindra Jadeja है। थोड़ा सा शॉकिंग है ये न्यूज़, क्योंकि Ravindra Jadeja ने पहले मुकाबले में, अगर आप पहले इनिंग भी देखें दूसरी इनिंग भी देखें तो पांच विकेट लिए थे, फिर 87 रन भी बनाए थे, बहुत ही शानदार पारी खेली थी।
बिल्कुल
और लेकिन अब Ravindra Jadeja दूसरे मुकाबले में खेलेंगे या फिर इस पर संशय बना हुआ है, क्योंकि जब वो मतलब कि रनआउट हुए, बेन स्टोक्स ने उन्हें रनआउट किया, तो वहाँ पर जब वो भाग रहे थे तो पता चल रहा था कि उनके हैमस्ट्रिंग में खिंचाव हो रहा था और काफ़ी परेशानी में वो थे।
बिल्कुल।
लेकिन वहाँ ऐसा लग रहा था कि हल्की फुल्की सी मतलब इंजरी है, हैमस्ट्रिंग में खिंचाव है तो वो सही हो जाएंगे। लेकिन अब न्यूज आ रही है कि हो सकता है कि दूसरे टेस्ट से Ravindra Jadeja रूल्ड आउट भी हो सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, और ये एक बहुत बड़ा झटका होगा भारतीय टीम के लिए, क्योंकि Ravindra Jadeja अगर टीम से चले जाएंगे तो आखिर बल्लेबाजी कौन करेगा। जिस स्तर पे वो बल्लेबाजी करते हैं, डेप्थ देते हैं, गहराई देते हैं बल्लेबाजी में, और साथ ही साथ पूरे मुकाबले में पांच विकेट चटकाया था, पहले इनिंग में तीन, दूसरे इनिंग में दो, तो बहुत अच्छा रोल निभाते हैं ना सिर्फ बल्लेबाजी से, मतलब मेरे हिसाब से वो एक प्योर बल्लेबाजी वाला भी रूप दिखाते हैं, एक प्योर कोर गेंदबाजी वाला भी रूप दिखाते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर वो वाइजैक नहीं गए तो एक बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा श्वेता इंडियन टीम के लिए।
बिल्कुल, खबर आ रही है कि Ravindra Jadeja जो है अभी पता नहीं है कि वो एनसीए जाएंगे। अगर इंजरी ज़्यादा सीरियस होगी तो फिर वो एनसीए जाएंगे, और अगर इतनी सीरियस नहीं होगी फिर वो टीम के साथ वाइजैग ट्रेवल करेंगे। लेकिन अभी कंफर्मेशन नहीं है कि वाइजैग जाएंगे या फिर वो एनसीए जाएंगे। इस पर Rahul Dravid जो कि भारत के कोच है, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी है।
बिल्कुल,
चलिए एक बार स्टेटमेंट देख लेते हैं Rahul Dravid की।
मुझे अभी तक फिजियो से बात करने का मौका नहीं मिला है, वापस जाकर मैं उनसे बात करूंगा और देखूंगा कि क्या हुआ है। जब Rahul Dravid से पूछा गया कि आखिर जडेजा जो है मुकाबला खेलेंगे नहीं खेलेंगे, उनके मांसपेशियों में खिंचाव आ गया, तो उस पर हेड कोच Rahul Dravid ने यही कहा कि अभी मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, क्योंकि मुकाबले के बाद तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गया था, बातचीत हो रहा था, तो उन्होंने कहा कि फिजियो से बात करेंगे और पता चलेगा और बहुत जल्दी क्लियर भी हो जाएगा कि आखिर जडेजा खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। लेकिन जिस तरीके से खिंचाव हुआ है मुझे लग रहा है वो नहीं खेलेंगे। अगर वो नहीं खेलते हैं श्वेता तो बहुत बड़ा लॉस होने वाला है इंडियन टीम को, क्योंकि उनको रिप्लेस करना मतलब एक बहुत बड़ी दिक्कत साबित होने वाली है। हमने देखा था श्वेता साउथ अफ्रीका दौरे के जो दौरे का जो पहला मुकाबला था वो नहीं खेले थे और इंडियन टीम का जो बैटिंग डेप्थ है वो चला गया था, सिर्फ राहुल वहां पे खेले, वहां पर भी जो ओपनर्स है कुछ खास नहीं कर पा रहे थे।
हम्म। बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम फंस जाएगी टीम इंडिया, क्योंकि अगर Ravindra Jadeja नहीं खेलते तो, क्योंकि देखिए पहले मुकाबले में जडेजा खेले, अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, लेकिन फिर भी टीम इंडिया हार गई।
बिल्कुल।
अगर दूसरे मुकाबले में जडेजा नहीं खेलेंगे तो फिर टीम इंडिया का क्या हाल होगा ये नहीं पता, क्योंकि जहां इंडिया जीते जीते हार गए वहां पे आपका एक मैच विनर खिलाड़ी है Ravindra Jadeja, अगर वही नहीं खेलेंगे तो काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ जाएगा। और सबसे बड़ी बात ये होगी कि फिर तीसरा स्पिनर का ऑप्शन कौन होगा। चलिए कुलदीप आपके पास है, कुलदीप को आप शामिल कर लेंगे, लेकिन फिर वही है कि कुलदीप यादव बल्लेबाजी नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल, लेकिन वो बल्लेबाजी का डेप्थ नहीं देंगे।
हालांकि विकेट्स वो निकाल के आपको दे देंगे, वेरिएशंस बहुत सारे उनकी बॉलिंग में, लेकिन फिर वही है कि बैटिंग डेप्थ आपकी, क्योंकि आप नौ नंबर तक बैटिंग लेके उतरे थे पहले टेस्ट में, लेकिन आप फिर भी हार गए।
बिल्कुल हार गए,
और जडेजा जो कि फॉर्म में थे, बल्लेबाजी से भी कॉन्ट्रीब्यूशन किया दिया उन्होंने और गेंदबाजी में भी कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, अब वही नहीं रहे। सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर कहीं भी अश्विन और जडेजा खेल रहे होते हैं तो उनको देखकर सामने वाली टीम पे एक दबाव होता है कि भाई ये मतलब कि नंबर वन स्पिन जोड़ी है, इतने सारे विकेट्स चटका चुके हैं, अगर ये खेलेंगे, इन्हें खेलना थोड़ा मुश्किल है।
दबाव आता है, बिल्कुल सही कहा आपने,
लेकिन वही है कि अब जडेजा नहीं होंगे तो फिर वो जोड़ी जो है कहीं ना कहीं वो टूटती हुई नजर आएगी।
टूट जाएगी। बिल्कुल सही कहा आपने, प्रेशर कम हो जाएगा विपक्षी टीम में, क्योंकि अगर हम जडेजा की बात करें तो सबसे ज्यादा जो टर्न था उनकी गेंद को मिल रहा था, चार से पांच डिग्री तक उनकी जो बॉल है स्पिन कर रही थी, टर्न कर रही थी, तो एक बड़ा लॉस होगा, एक अच्छी जोड़ी थी।
हम्म टर्न हो रही थी, हाँ।
और अगर हम कुलदीप को उनके जगह रिप्लेस करते हैं, कुलदीप एक बहुत अच्छे गेंदबाज हैं, बहुत मुझे लगता है अच्छा विकेट चटकाएंगे, वो गेंदबाजी में कहीं ना कहीं भरपाई कर देंगे Ravindra Jadeja की। लेकिन बल्लेबाजी बल्लेबाजी में आप एक बहुत बड़ा बल्लेबाज खो देंगे जिनका एक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, बहुत अच्छे से स्पिन को खेल रहे थे, सबसे ज्यादा रन बनाया पूरे टूर्नामेंट में इंडिया टीम की ओर से एक बल्लेबाज के रूप में, सतासी रन की पारी खेली, तो एक अच्छा कंट्रीब्यूशन था उनका। लेकिन अगर वो नहीं खेलेंगे, पहले इनिंग में सबसे ज्यादा उनका स्कोर था, अगर नहीं खेलेंगे वो तो एक लॉस होने वाला है स्वतः इंडियन टीम के लिए।
बहुत बड़ा लॉस है ये, और देखना होगा कि इंडिया उनका क्या विकल्प ढूंढती है, क्या ऑप्शन होता है Ravindra Jadeja का।
बिल्कुल।
फिलहाल आपका इस पूरी खबर पे क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं, और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।